इन दिनों सोशल मीडिया पर एक बच्चे की मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कहते हुए वीडियो वायरल हो रही है। ये बच्चा कभी गणेश जी को मोदक खिलाते हुए खूब रोता हुआ नजर आता है, जिसमें उसकी आंखों से आंसू निकलते हुए भी दिखाई देते हैं। अक्सर इस बच्चे की वीडियो इंस्टाग्राम और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल होती है। कभी ये कथा सुनाते हुए तो कभी भजन गाते हुए नजर आता है। इतना सुनकर तो आप समझ ही गए होंगे कि हम abhinav arora की बात कर रहे हैं। आज इस बच्चे पर जिक्र करने के पीछे का कारण है हाल फिलहाल में वायरल होता वीडियो, जिसमें swami rambhadracharya ने उसे स्टेज से नीचे उतार दिया, जिसे सोशल मीडिया यूजर्स उसकी बेइज्जती की तरह देख रहे हैं। तमाम सोशल मीडिया यूजर्स इस वीडियो के सामने आने के बाद यूजर्स अभिनव को जमकर ट्रोल कर रहे हैं। द देशभक्त नाम के ट्विटर यूजर ने लिखा, swami rambhadracharya अंधे हैं, लेकिन वह देख सकते हैं कि गोलू abhinav arora अपना होमवर्क करने की बजाय हमें बेवकूफ बना रहा है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर दस साल के abhinav arora, जो खुद को भारत के सबसे युवा आध्यात्मिक वक्ता बताते हैं, क्या असलियत में झूठे हैं? क्या वो लोगों को अपने परिजनों के साथ मिलकर बेवकूफ बना रहे हैं? क्या वो ये सब पैसे और पब्लिसिटी के लिए कर रहे हैं? ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि एक यूट्यूबर ने अपने यूट्यूब वीडियो में दावा किया है कि abhinav arora और उनके परिजन केवल लोगों से झूठ बोल रहे हैं। सबसे पहले तो जिक्र करते हैं उनके हाल फिलहाल में वायरल होते वीडियो का। आपको बता दें कि हाल ही में abhinav arora जगत गुरु swami rambhadracharya की सभा में मौजूद थे। इसी बीच ऐसा किया उन्होंने कुछ जिससे swami rambhadracharya ने उसे स्टेज से नीचे उतारने के लिए कह दिया। सोशल मीडिया पर यह वीडियो अब जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो में हम देख सकते हैं कि कोई व्यक्ति swami rambhadracharya से कुछ बातचीत कर रहा है। इसी बीच abhinav arora जाकर स्वामी के पास खड़े होकर कुछ कुछ एक्टिविटीज करते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि मानो स्टेज के नीचे से उसे ये करने के लिए निर्देश दिए जा रहे हैं या फिर उसे रील बनाने का इशारा दिया जा रहा है। फिर जब स्वामी कथा सुनाने लगते हैं तो वो उनके सामने जाकर हाथ जोड़ते हैं, इस तरह की कुछ एक्टिविटीज करते हैं। इस वीडियो में देख सकते हैं कि जैसे ही वो राधा रामचंद्र भगवान की जय का जयकारा लगाते हैं तो swami rambhadracharya को ये बर्ताव पसंद नहीं आता और वो कहते हैं, नीचे उतारिए इनको, मेरी भी मर्यादा है। इस वायरल वीडियो को शेयर कर लोग अब तरह तरह की बातें लिख रहे हैं। जैसे द देशभक्त नाम का एक ट्विटर यूजर कहता है, swami rambhadracharya अंधे हैं, लेकिन वह देख सकते हैं कि गोलू abhinav arora अपना होमवर्क करने की बजाय हमें बेवकूफ बना रहा है। आप इसे कब देखेंगे? हिंदू कब समझेंगे कि प्रसिद्धि और लाभ के लिए उनकी धार्मिक भावनाओं का दूसरों द्वारा दुरुपयोग किया जा रहा है। तो वहीं एक अन्य यूजर कहता है, इस बच्चे को स्कूल भेजो, अगर कन्विंस ना हो तो उसके माता-पिता से परामर्श ले, उसके माता-पिता को गिरफ्तार करें। दरअसल abhinav arora का एक और वीडियो भी जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें वो कहता है कि मेरी माँ चिकन नहीं खाती लेकिन वो हमारे लिए बनाती है। इसको लेकर भी एक यूजर ने लिखा, ये तो चिकन भी खाते हैं, वाह महाराज, पूजा भी करता हूँ, पुण्य भी करता हूँ, कहीं भगवान ना बन जाऊं इसलिए पाप भी करता हूँ। हैशटैग abhinav arora के साथ एक यूजर ने उनकी आलोचना भी की है। इसके साथ ही ध्रुव राठी के फैन पेज से भी लिखा गया कि गुरुजी ने इस धोखेबाज लड़के abhinav arora का सही इलाज किया है, यहां तक कि गुरुजी भी उसके नाटक से नाराज हो गए हैं और उसे मंच से बाहर फेंक दिया। इसके साथ ही तमाम यूजर्स इस तरह के दावे कर रहे हैं कि ये सारा दिन अगर रील बनाता है तो स्कूल कब जाता है। साथ ही यूजर्स का कहना है कि ये सब सिर्फ और सिर्फ एक नौटंकी है जो कि उसके पापा की ओर से करवाई जा रही है। इसके साथ ही कुछ लोगों ने इस वीडियो को शेयर करते हुए ये भी लिखा कि इस वीडियो को देखकर फील गुड हुआ। बता दें कि अभिनव दिल्ली के रहने वाले हैं और घर के पास ही एक प्राइवेट स्कूल में पांचवी कक्षा में पढ़ते हैं। उनके पिता का दावा है कि नौ साल के अभिनव को कम उम्र में ही शास्त्रों और वेदों का ज्ञान है। मीडिया में दिए अपने एक इंटरव्यू में उन्होंने खुद बताया था कि सुबह साढ़े तीन बजे उनकी दिनचर्या शुरू होती है, जिस टाइम पे बच्चे उठकर के स्कूल का होमवर्क करते हैं, लेकिन अभिनव का कहना है कि वो साढ़े तीन बजे उठकर अपनी दिनचर्या शुरू करता है। वह ब्राह्मण मुहूर्त में उठकर सबसे पहले माला जाप करते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार वह चार बजे घर पर ही पूजा करते हैं और फिर साढ़े छह बजे तुलसी पूजा परिक्रमा कर अपने घर में विराजे बाल गोपाल को भोग लगाकर साढ़े सात बजे स्कूल जाते हैं। बता दें कि वह एक फेमस लेखक और टेड स्पीकर तरुण राज अरोड़ा के बेटे हैं। वह अक्सर घर पर भारतीय परिधान धोती कुर्ता पहनते हुए नजर आते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार वह खुद को बलराम मानते हैं और श्री कृष्ण को छोटे भाई के रूप में पूजते हैं। वह राम और कृष्ण की तरह गुरुकुल से भी शिक्षा लेना चाहते हैं। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब एक यूट्यूबर अपने यूट्यूब वीडियो में दावा करता है कि abhinav arora और उनके परिजन केवल लोगों से झूठ बोल रहे हैं। पहले उनके सभी वीडियोस को लोग क्यूट भक्ति या फिर एक नन्हे बालक की भक्ति के रूप में देख रहे थे, लेकिन इस दावे के बाद अब लोग उनसे परेशान हो गए हैं और कह रहे हैं कि आखिर ये बच्चा स्कूल कब जाता है कि अगर पूरा दिन ही रील बनाता है तो। वहीं यूट्यूबर के दावे के मुताबिक अभिनव में कोई भी दैविक शक्ति नहीं है, ना ही ज्ञान है, वो केवल रटी रटाई स्क्रिप्ट बोलते हैं। रटी बातों से इतर सवाल पूछे जाने पर वो जवाब भी नहीं दे पाते। यूट्यूबर ने ये भी आरोप लगाया है कि वो सामान्य बच्चों जैसे ही हैं, लेकिन व्यापार में नुकसान के बाद परिजनों ने प्लानिंग के तहत ये सारा भ्रम फैलाया है।
ओनली देसी यूट्यूब चैनल पर अभिनव के संबंध में रियलिटी चेक वीडियो भी शेयर किया गया है। वीडियो में आरोप लगाया गया है कि अभिनव के पिता तरुण राज अरोड़ा ने पहले आइसक्रीम का बिजनेस फालूदा एक्सप्रेस के नाम से शुरू किया था और उसकी फ्रेंचाइजी बांटी थी। इस बिजनेस के प्रचार के लिए वीडियो शूट हुआ था तो उसमें मॉडल भी अभिनव ही थे। वीडियो में वो बिल्कुल सामान्य बच्चे की तरह नजर आए थे। ऐसे में यूट्यूबर का आरोप है कि बिजनेस में लॉस और इन्वेस्टर को पैसे वापस नहीं कर पाने की स्थिति में अपनी पत्नी के साथ मिलकर तरुण ने अभिनव के बचपन को दाव पर लगा दिया है। अभिनव के संबंध में उनके परिजनों ने दावा किया है कि वो दस साल के इस बच्चे का कोई दोस्त नहीं है और ना ही उन्हें किसी को दोस्त बनाने में कोई इच्छा है। उन्हें खिलौने या स्मार्टफोन में बहुत कम या फिर कोई भी दिलचस्पी नहीं है। उन्होंने ये भी दावा किया कि उन्होंने कभी इसका इस्तेमाल तक नहीं किया। परिजनों के मुताबिक अभिनव को लगता है कि टीवी ध्यान भटकाने वाला है। वह बस राधा और कृष्ण से बात करना चाहते हैं। वो कहानियां सुनाते हैं और धार्मिक लेखों का हवाला देते हैं। वह कुर्ता और धोती पहनते हैं। उन्हें भगवत गीता पढ़ना, कृष्ण की जन्मस्थली वृंदावन का दौरा करना और घर स्थित विशाल पूजा घर में मूर्तियों की देखभाल करना बेहद पसंद है। तो इधर अभिनव का भी कहना है कि उन्हें इस बात की खुशी है कि राधा रानी ने उन्हें अपने भक्त के रूप में चुना है। हालांकि सारा विवाद तब शुरू हुआ जब अभिनव को एक ही बात कई बार दोहराते हुए सुना गया। वहीं उनका एक वीडियो भी अब जमकर वायरल हो रहा है जिसमें वो बिल्कुल आम बच्चे की तरह हाथ में मोबाइल पकड़े विसर्जन के दौरान भगवान गणेश को अलविदा कहते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल पूरे मामले में अभिनव या उनके परिजनों ने कोई भी प्रतिक्रिया नहीं दी है। साथ ही यूट्यूबर के दावों की भी अभी फिलहाल कोई पुष्टि नहीं हुई है। हालांकि इस वायरल वीडियो पर और नन्हे बालक abhinav arora की इस भक्ति पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। शुक्रिया।